विभिन्न योजनाओं का अभिसरण। जम्मू कश्मीर सरकार और राज्य सरकारें गरीबी उन्मूलन के लिए कई तरह के कार्यक्रम व योजनाएं लागू कर रही हैं। जम्मू कश्मीर में विकास की एक नई लहर शुरू हुई है और वहां के लोगों के समग्र विकास के लिए सरकार कई नीतियों और कार्यक्रमों को लागू करने पर जोर दे रही है।
मैं एक सोशल वर्कर हूँ और दुकानदारी का काम करता हूँ। यहाँ पंचायत में जो काम हुए हैं बहुत तसल्ली बख्श हुए हैं और इतने ज़्यादा काम हुए जितने पिछले 5 सालों में नहीं हुए।
संविधान के अनुच्छेद 443 जी का प्रयोजन आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय के लिए स्थानीय नियोजन और योजनाओं के कार्यान्वयन के लिए 11वीं अनुसूची में सूचीबद्ध सभी 29 विषयों के संबंध में राज्य सरकारों को शक्ति और अधिकार हस्तांतरित करने के लिए ग्राम पंचायतों को सशक्त बनाना है। जम्मू कश्मीर में स्थानीय निकाय ग्रामीण भारत के रूपांतरण के लिए राष्ट्रीय महत्व के विषयों पर प्रमुख योजनाओं के प्रभावी कार्यान्वयन में उल्लेखनीय भूमिका निभा रही है। योजना संसाधन अभिसरण का उद्देश्य। जम्मू कश्मीर में योजना संसाधन अभिसरण का उद्देश्य सबसे गरीब समुदायों की जरूरतों को पूरा करने में सरकार, गैर सरकारी संगठनों, निजी क्षेत्र और लाभार्थियों के बीच तालमेल स्थापित करना है। योजनाओं को आगे बढ़ाने में पंचायतों का योगदान। जम्मू कश्मीर के ग्रामीण क्षेत्रों में योजना अभिसरण, ग्राम पंचायत विकास योजना नागरिकों एवं उनके निर्वाचित जनप्रतिनिधियों दोनों को ही विकेंद्रित प्रक्रियाओं में एक साथ लाने का कार्य करेगा। आपको बता दें, जीपीडीपी से विकास मुद्दों, महसूस की गई आवश्यकताओं तथा सीमांत तबकों के लोगों सहित समुदाय की प्राथमिकताओं को परिलक्षित किए जाने की अपेक्षा की जाती है। अभिसरण मॉडल का मुख्य विचार क्या है?
अभिसरण मॉडल संचार को एक प्रक्रिया के रूप में क्रियान्वयन पर जोर देता है। प्रेषक और रिसीवर आपसी समझ के लक्ष्य की ओर व्याख्या और प्रतिक्रिया में संलग्न हैं। ये केवल संदेश के अर्थ में नहीं है, बल्कि कुछ ऐसा है जो प्रेषक और रिसीवर द्वारा किसी काम में लाया जा सके। भारत सरकार द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रमों में जम्मू कश्मीर के ग्रामीण क्षेत्रों पर प्रभाव डालने वाले प्रमुख सरकारी कार्यक्रमों को मुख्य तौर पर इस प्रकार वर्गीकृत किया जा सकता है। पात्रताएं: PDS, MNREGA, सामाजिक सुरक्षा, शिक्षा का अधिकार आदि। जीवन की गुणवत्ता में सुधार, स्वास्थ्य और पोषण, स्वच्छ पेयजल, स्वच्छता, स्थायी आवास, बिजली आदि। क्षमताओं में वृद्धि, प्रारंभिक शिक्षा, व्यावसायिक, तकनीकी शिक्षा, कौशल वृद्धि आदि। आजीविका के अवसर पैदा करना, संस्थागत वित्त, कृषि पशुपालन, वाटरशेड, MSME विकास, खाद्य प्रसंस्करण आदि। भौतिक अवसंरचना योजनाएं, सड़कें, बिजली, दूरसंचार आदि। इन कार्यक्रमों की प्रभावशीलता को गरीबों के संस्थानों और संबंधित मंत्रालयों के बीच संबंधों के साथ काफी बढ़ाया जा सकता है। अभिसरण और भागीदारी हमने सेवा वितरण के लिए विभिन्न मॉडल विकसित करने में सक्षम बनाएगी। NRLM, SRLM इन साझेदारियों को विकसित करने और सहक्रियाओं का निर्माण करने पर काम करेंगी। पंचायती राज संस्थान। NRLM ये सुनिश्चित करेगा कि पंचायतों और गरीबों की संस्थाओं के बीच पारस्परिक रूप से लाभप्रद कामकाजी संबंध और परामर्श के लिए औपचारिक मंच इस तरह से स्थापित किए जाएं कि PRI NRLM की विभिन्न गतिविधियों में सक्रिय रूप से शामिल हों, लेकिन संस्थाओं की स्वायत्तता संरक्षित भी रहे।
कन्वर्जेंस स्कीम के तहत कार्यों के लिए कृषि विभाग, सार्वजनिक निर्माण विभाग, उद्यानिकी विभाग, वन विभाग से भी प्रस्ताव मांगे जाते हैं। पंचायत समितियों के कार्य स्वीकृत कर उनके क्रियान्वयन की प्रक्रिया शुरू की जाती है। विभागों की ओर बजट जारी होने के बाद विभागों के शेष कार्य स्वीकृत किए जाते हैं। कन्वर्जेंस से लाभ। केंद्र सरकार की महात्मा गांधी नरेगा योजना के साथ जोड़कर पंचायत राज के 13वें वित्त आयोग तथा राज्य वित्त आयोग के बजट से विकास कार्य करवाना तथा NRLM द्वारा कृषि एवं गैर कृषि क्षेत्रों में महिलाओं के नेतृत्व एवं प्रबंधन वाले उपक्रमों को समर्थन दिया जा रहा है। मिशन के तहत 169 उत्पादक उपक्रमों को समर्थन दिया गया है, जिसके द्वारा 2.78 लाख महिलाओं को लाभ मिल रहा है। पंचायतें कर रही प्रयास, राष्ट्र का होगा विकास।